हेलो एप्रिवन मैं मितुन सिंख स्वागत करता हूँ आप सभी का आशा करता हूँ आप सभी बहुत उश्य होंगे उत्तर परदेश से सिख्चक की नई भरती आई है बहुत बड़े खुब्सक्रबरी है फाइनली रिकूट्मेंट आ चुकी है इस बारे में बात करेंगे उस कानपूर से देख रहे हो या फिर लखना उसे देख रहे हो तो नीचे कमेंट करके उसका नाम जरो लिखे हैं अगर कोई बनारस से देख रहा है तो नीचे कमेंट करके बनारस यूपी लिखते हैं तो चलिए आज की जो नई बहाली आई है उसके बारे में मैं आपको पता पर आपकी एज रखी गई है क्राइटरिया में 25 से 45 के बीच अगर आप हो तो आप अपलाए यहां पर कर सकते हो पहली बात दूसरी बात सेलरी आपको 22,000 रुपए पर मन्त दिया जाएगा और आखरी डेट मैं आपको दिखा देता हूँ टीचर वाली और भी चीज़े मैं आपको दिखाऊंगा यू डॉन्ट नीट वरी सारी चीज़े आपको यहां पर बताए जाएगी वेट ए मिनट दिखिए यहां से वेट ए मिनट एक्चुली यह उपर में होना चाहिए जी हाँ यहां से आप देख पाओगे 11.12 तक आप इसे जो है अपलाई कर सकते हूँ यानि की 11.12 तक आपको अपलाई केशन को अपलाई करने का टाइम दे दिया गया है विग्यान की रिकुट्मेंट है, गनित की रिकुट्मेंट है, समाजिक विषे की रिकुट्मेंट है, भासा की रिकुट्मेंट है और अंग्रेजी की रिकुट्मेंट है देखिए अगर मैं कुल पद की बात करूँ तो यहां पे कुल गलत लिखा हुआ है typing error है ये दो vacancy है विग्ञान के लिए एक जो है वो क्या है एक EWS के लिए आरक्षित है और एक जो है OBC वर्ग के लिए आरक्षित रखी गई है और गनित में जो है एक general वर्ग के लिए और एक SCST के लिए और एक जो है OBC के लिए टोटल तीन post आपको दिखेगा यहां पे अग इंगरेजी के लिए एक पद है यह जो की general के लिए है सभी लोग अपलाई कर सकते हैं OBC के लिए एक पद और एक पद जो है SCST के लिए तीन post आपको यहां भी दिखेगा अब qualification क्या चाहिए होगा तो देखिए science वाले के लिए BC यानि कि Geology, Botany और Chemistry साथ में आपका जो है TET होना जरूरी है यानि कि कोई भी टैट अगर आपने पास कर रखा है आप यहां पे इलिजबल अपने आपको पाते हो BEARD का होना जरूरी है BTC वाले इसे apply नहीं कर सकते हैं अगर यह तीन क्राटरिया है science के लिए तो आप apply कर सकते हैं गनित के लिए PCM का होना जरूरी है PCM यानि कि Physics, Chemistry, Math, BEARD और आपका CTAT, Paper 2 या फिर UPTAT, MPTAT कोई भी अगर आपने पेपर 2 क्वालिफाई कर रखा है आप eligible पाती हो अपने आपको समाजिक विसे के लिए देखिए अगर आपका भुगोल, History, नागरिक मैंसे यानि सिबिक्स मैंसे कोई एक है काम आपका बन जाएगा साथ में आद रहेगा BEARD और PEPER 2 होना जरूरी है हिंदी के लिए देखिए हिंदी और संस्क्रीट से graduation होना जरूरी है TAT का PEPER 2 जो मैंने आपको पताया सेम बित अंग्रेजी के साथ है अंसकालिक सिख्चिका महिला वर्ग के लिए देखिए कला एन क्राप्ट संगीत और ग्रीसिल्प के recruitment है कम्प्यूटर सिख्चिका के recruitment है स्काउट गाइड एवं सारे रिक सिख्चिका के लिए भी recruitment है अंठानवे सो रुपे पर मंथ आपको यहां पर दिया जाएगा जो मैंने रिस्पेक्टिव पोस्ट के बारे में बताया उसके बारे में यहां से देखे पुर्ण कालिक महिला जो लेखाकार है उनके लिए सेलरी 11,000 रुपे पर मंथ रखा जाएगा जोकिदार के लिए 5,750 रुपे आपको पर मंथ दिया जाएगा हाई स्कूल, मैट्रिक, इंटर, इसके अलावा ग्रिजुएट्ट, इसके अलावा टैट का जो परमान पत्र है, अनुभब परमान पत्र अगर आपके पास है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, निवास, जाती परमान पत्र, सभी की च्हाया परती आपको लगेगी, स्वा प्रमानित यानि कि self-attested आपको लिख कर भेजना है self-attested के साथ आप इसे भेजोगे ठीक है और नीचे अपना signature लिख दोगे जैसे किसी का नाम पूजा है तो यहाँ पे वो अपना पूजा लिखेगी अगर किसी का नाम जो है रितू है वो रितू लिखेगी और याद रखेगा जो बड़ा लिखाफा जिसमें आप सारे डोकुमेंट और यह दो लिखाफा each and everything दोगे उस लिखाफे के ऊपर अगर आपने जैसे कि ST से अपलाई किया है तो ST आपको लिख देना है सबजेक्ट आपने कौन सा अपलाई करा है सबजेक्ट अगर आपने हिंदी अपलाई करा है तो यहाँ पे आप हिंदी लिख दोगे ताकि दिक्कत ना हो उने दूसरी बात किनिका जेनरल है तो वो GEN लिख देंगे या फिर UR भी लिखोगे तो आपका काम चल जाएगा EWS बाले EWS यहाँ पे लिख देंगे अगर आप OBC से हो तो OBC आप जरूर लिख दें यहाँ पे ताकि उनको दिक्कत ना हो यह कॉन्ट्रेक्श्वल वेकेंसी है मिर्जापूर से यह आई हुई है सिर्फ और सिर्फ महिलावर्ग के जो अवियरती है वही इसे भर पाएंगे आखरी डेट इसके रखे गई है 11-12-2023 11 दिसमबर तक आप इसे अपलाई कर सकते है तो यह कुछ recruitment है याद रखेगा साधारन डाक से आपको नहीं भेजना है इस बात का खास ख्याल रखे हो सके हो सके नहीं करना ही है रजिस्टर डाक के माध्यम से यानि की पंजी कृत डाक या फिर स्पीट पोस्ट के माध्यम से आपको इसे भेज देना है वीडियो आपने यहां तक देख लिए है तो प्लीज नीचे कमेंट करके अपने जगह का नाम जरू लिख दे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिष्तिदारों तक सेयर करें लाइक करें और नए होतों चैनल को सब्सक्राइब करते में जाना है थेंक्यू सो मच